Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज के इस वीडियो का टॉपिक है how to rank your channel. दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो अपने youtube channel को rank करवाना, अगर आप भी चाहते हो अपने चैनल को एक नई ग्रोथ देना, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी टेक्निक के बारे में बताऊंगा जिसके हेल्प से आप अपने चैनल को इम्प्रूव करने का ट्राई कर सकते हो। एक दोस्तों एक ट्रायल है, एक ऐसा मेथड है जिसके हेल्प से आप एक सेटिंग कर सकते हो अपने youtube channel पे, जिसके हेल्प से आपका जो वीडियो है, आपका जो पूरा होल चैनल है वो थोड़ा सर्च रिजल्ट में आ सकता है और उसकी जो रैंकिंग है वो बढ़ सकती है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो अपने चैनल को rank करवाना तो यहाँ पे आप इस मेथड को ट्राई कर सकते हो। अब ये आपके चैनल पे हेल्पफुल होता है कि नहीं वो आप पे डिपेंड करता है, बट यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ ऐसी बताऊँगा जिसके हेल्प से आप अपने वीडियो को, अपने चैनल को थोड़ी सी ग्रोथ देने का ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो इस वीडियो को देखना तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत करना। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let's get started.
तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो अब मैं आपको सिंपल सा मेथड बताऊंगा जिसके हेल्प से आप अपने चैनल को rank करवा सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली कस्टमाइज़ चैनल पे क्लिक करना है और उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको लेफ्ट हैंड साइड पे नीचे एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, उस सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके सामने दोस्तों ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको चैनल वाले सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है कीवर्ड का। दोस्तों यहाँ पे ऐड कीवर्ड लिखा है, एंटर कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़। तो यहाँ पे आपको दोस्तों कीवर्ड्स डालने हैं। अगर आप यहाँ पे कीवर्ड्स डालते हो तो आप अपने चैनल को बहुत अच्छी एक ग्रोथ दे सकते हो। तो यहाँ पे जो सबसे पहला चैनल का कीवर्ड होता है वो होता है आपका चैनल का नाम। यहाँ पे दोस्तों ये सेम टैग की तरह है। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो 500 लेटर्स हैं। यहाँ पे 500 के अंदर ही आपको इसमें सब कुछ लिखना है, एक लिमिट दी गई है। तो यहाँ पे जैसे आप किसी भी पर्टिकुलर वीडियो का टैग लगाते हो वैसे ही ये जो कीवर्ड है ये एक तरह का चैनल का टैग्स है। तो यहाँ पे आपको अपने कंटेंट से रिलेटेड टैग्स डालने रहते हैं जिसको हम कीवर्ड बोलते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला कीवर्ड आपके चैनल का नेम होना चाहिए। दूसरा आप आपके कंटेंट से रिलेटेड जो भी आपको सुटेबल लगे, जैसे मैंने यहाँ पे youtube tips रखा है। बहुत से लोग अर्निंग के ऊपर वीडियो बनाते हैं तो यहाँ पे मैंने अर्न मनी लिखा है। वैसे ही अगर आप अपडेट बताते हो तो यहाँ पे आप youtube अपडेट्स भी लिख सकते हो। मतलब आपको एक चीज़ ध्यान देनी है कि आपको कुछ भी फालतू की चीज़ यहाँ पे नहीं लिखनी है, क्योंकि अगर आप गलत चीज़ यहाँ पे टाइप करते हो तो वो आपके चैनल को गलत इम्पैक्ट भी दे सकता है। आपको यहाँ पे सिर्फ वही चीज़ लिखनी है, वही कीवर्ड डालना है जो आपके कंटेंट से रिलेटेड हो। तो यहाँ पे ये जो कीवर्ड वाला मेथड है ये कोई नई चीज़ तो नहीं है, बट इसको समझाना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जितने भी न्यू क्रिएटर्स होते हैं वो अपने चैनल को ग्रो करने के कारण इसमें कुछ भी टाइप कर देते हैं, कुछ भी टैग्स लगा देते हैं, क्योंकि उनको सही इन्फॉर्मेशन नहीं होती कि इसको यूज़ कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे इसका जो सही तरीका है वो यही है कि आप अपने चैनल का नाम कीवर्ड में डाल सकते हो, अपने कंटेंट से रिलेटेड कीवर्ड डाल सकते हो, मतलब जो भी आपके कंटेंट से मैच करे। उसके बाद सिंपली आपको इसको सेव कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों ये था एक बहुत ही कायदे का मेथड जिसके हेल्प से आप सही तरीके से अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का video. Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.